दोस्तों आप भी जब एक नए PC बिल्ड करने लगते या एक नए मॉनिटर लेने के लिए जाते तो आपके दिमाग में भी confusion आती होगी कि नॉर्मल मॉनिटर ले या गेमिंग मॉनिटर हे गाइस मैं नाम है राना सिंग और आप देखें दे टेक अफ इंडिया और आज की इस वीडियो में आपको बताने वालो कि एक नॉर्मल मॉनिटर और एक गेमिंग मॉनिटर में क्या डिफरेंस है और अगर आप एक गेमर है तो आपके लिए गेमिंग मॉनिटर क्यों important है क् स्पेसिफिकेशन है जो हमें उस गेमिंग मॉनिटर में मिलेंगी तो वीडियो को लास्ट तक जवर देखेगा और अगर आप मेरे इस चैनल पर नहीं है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देजेगा चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों पहले हम जानते हैं कि मॉनिटर होता क्या है मॉनिटर को हम वीडियो भी कहते हैं यानि वीजूल डिस्प्ले यूनिट मॉनिटर एक टाइप की स्क्रीन होती है हम कंप्यूटर में जो भी वर करते हैं उसका ओपुट हमें उस स्क्रीन में देखने के लिए मिलता है और हम computer में जो भी command ही देते हैं, हम उस monitor में देख कर ही देते हैं, PC में videos देखना, songs सुनना, movies देखना, या कोई programming करना, या बोला जाए PC में किसी वितार का task करना, ये सब हम एक normal monitor में ही करते हैं, basically बोला जाए तो हम एक normal monitor ही use करते हैं, जो कि 50 to 60 Hz की refresh rate में आते हैं, और उसकी value हमें market में 5 से 10,000 में देखने के लिए मिलती हैं, अब एक normal monitor हर का में perfectable की हमें medium setting पर अच्छी gaming भी करवा देता हैं, पर जब बात आती है, high setting पर game खेलने की या कोई heavy game खेलने की, जैसे far cry, crisis 3, hitman, gta 5 जैसे game खेलने की, जिससे हमें screen tearing, lagging जैसे बड़ी problem face करने को मिलती है, जैसे देखने को मिलती थी, इन सब problem को दूर करने के लिए company ने gaming monitor launch किये, अब यह gaming monitor 75 Hz, 120 Hz, 144 Hz, 240 Hz जैसे high refresh rate के साथ देखने के लिए मिले, अब होता गया था, वो normal monitor हमें 50 to 60 Hz के refresh rate के साथ देखने के लिए मिलते थे, जिसमें हमें screen tearing जैसे problem face करने को मिलती थी, अब refresh rate का मतल होता है, हमारे monitor में जितने number का refresh rate होगा, हमारा monitor उतनी ही बार 1 second में new image के साथ अपडेट होगा, जैसे हमारा monitor 50 Hz का है, तो हमारा monitor 1 second में 50 बार new image के साथ अपडेट होगा, अब high refresh rate में image अच्छे से अपडेट हो जाती है, और हमें screen tearing जैसे problem face करने को नहीं मिलती, अब refresh rate में साथ साथ हमें monitor में G-Sync और FreeSync जैसे option भी देखने के लिए मिल जाते हैं, अब G-Sync और FreeSync को में ज्यादे deeply नहीं समझाऊंगा, बस मैं इतना बताऊंगा कि दोनों technology graphic card के साथ screen के display का balance करके monitor की performance को better करती है, इन सब के साथ साथ हमें monitor के response time भी अच्छा देखने ने के लिए मिल जाता है, normal monitor में response time जदा देखने के लिए मिलता रहा, बलकि gaming monitor में response time कम देखने के लिए मिलता है, मतला कि कोई भी command का response पूरा आनद करवा रेते हैं गेमिंग मॉनिटर के प्राइस के वैल्यू नॉर्मल मॉनिटर के प्राइस के वैल्यू से ज़्यादा होती है यह था डिफरेंस एक नॉर्मल मॉनिटर और एक गेमिंग मॉनिटर के 20 का I hope आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देज़ेगा, ठैंक यू